डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, केन बेतवा संचालन समिति की तीसरी बैठक। 18 जनवरी को Ken-Betwa Link Pariyojna की संचालन समिति की तीसरी बैठक आयोजित हुई। यह आयोजन नई दिल्ली में सचिव जल शक्ति मंत्रालय की अध्यक्षता में हुआ। बैठक में मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों राज्यों के प्रतिनिधियों और विभिन्न केंद्रीय मंत्रालयों व नीति आयोग के अधिकारियों ने भाग लिया। गौरतलब है कि समिति की दूसरी बैठक जुलाई 2022 में नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। इस अवसर पर जल संसाधन विभाग सचिव ने कहा कि ये परियोजना बुंदेलखंड क्षेत्र की जल सुरक्षा व सामाजिक आर्थिक विकास हेतु महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा कि ये केंद्र और राज्य की एक प्रमुख परियोजना है और दोनों पर इस परियोजना को समयबद्ध तरीके से लागू करने की जिम्मेदारी है। इसके अलावा बैठक के दौरान दो वन्यजीव अभ्यारण्यों को राज्य सरकार द्वारा प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत लाने की स्वीकृति प्रदान की गई। ये हैं नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य एवं रानी दुर्गावती वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश का रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य। अब बात करें Ken-Betwa Link Pariyojna यानी KBLP की, तो ये एक नदी जोड़ो परियोजना है। ये नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान के तहत इस प्रकार की पहली योजना है। परियोजना बुंदेलखंड में स्थित है, जो एक सूखाग्रस्त क्षेत्र है और जो कि उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश के तेरह जिलों में फैला है। परियोजना के तहत केन नदी का पानी बेतवा नदी में स्थानांतरित किया जाएगा। ये दोनों यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। परियोजना के दो चरण हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दिसंबर 2021 में चवालीस हजार छह सौ पाँच करोड़ रुपए की कुल लागत वाली केन बेतवा नदी परियोजना के वित्त पोषण और कार्यान्वयन को मंजूरी दी थी। ये परियोजना आठ साल में पूरी होगी। गौरतलब है कि मार्च 2021 में KBLP को लागू करने हेतु जल शक्ति मंत्रालय और मध्य प्रदेश व उत्तर प्रदेश सरकारों के बीच एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया गया था।